हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का welcome है आपके अपने इस चैनल पे, जहां पे आपको CUET PG से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन होती है वो वीडियोस के माध्यम से पहुंचाई जाती है। तो आज के इस वीडियो के अंदर भी आप सभी के लिए एक जो नया इन्फॉर्मेशन है वो आप सभी के लिए मैं लेकर आया हूं। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन आपका मिस ना हो सके। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जो previous year question paper है वो एनटीए ने वेबसाइट पे अपलोड कर दिया है, तो आप लोग इजीली डाउनलोड कर सकते हो। हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में पेपर को यहाँ पे अपलोड किया गया है। तो आप कैसे डाउनलोड करेंगे उसी के बारे में हम लोग बात करेंगे। जब मैंने आपको एक वीडियो में बताया था जो सीयू सेट के थे, मैंने आपको थोड़ा लॉजिक भी बताया था कि कैसे आप उसके माध्यम से समझ सकते हैं सिलेबस को, बट अभी इन्होंने प्रॉपर तरीके से अपलोड कर दिया है। तो एनटीए की वेबसाइट पे आना है। एनटीए की वेबसाइट पे आने के बाद जो डाउनलोड्स का ऑप्शन होता है उस पर क्लिक करना होता है। जब उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ईयर सिलेक्ट करना है। ईयर में आप 2022 करेंगे क्योंकि जो CUET PG का एग्जाम आपका हुआ था वो 2022 से ही स्टार्ट हुआ था। इसमें आपको टाइप में जो है सिलेक्ट करना है। सबसे नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको CUET PG दिख जाएगा, उसके ऊपर CUET UG है, तो आपको CUET PG पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको पेपर सिलेक्ट करना है। अब देखिए लास्ट ईयर जो इसके कोड थे वो अलग थे, लेकिन इस साल इसके कोड चेंज कर दिए गए। तो यहाँ पे जो पेपर डाले गए हैं ये लास्ट ईयर के कोड के हिसाब से डाले गए हैं, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ये कोड डालने का मतलब ये भी है कि आपके सिलेबस में मुझे नहीं लग रहा कि कोई यहाँ पे चेंजेस होने वाला है। सिलेबस को लेकर मैंने एक वीडियो आप लोगों को कल आ, कल नाइट में दिया था, तो उसमें मैंने बताया था कि सिलेबस वाला पेज अभी काम नहीं कर रहा है, तो वो काम करना स्टार्ट हो जाएगा। एक स्टूडेंट ने कमेंट भी किया था कि वो शायद एग्जाम तक काम करेगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा, वो जल्दी ही काम करेगा। तो यहाँ पर जो है आप देख लीजिएगा आपका कौन सा सब्जेक्ट है। जैसे सपोज कि अपने को यहाँ पे किसी एक सब्जेक्ट का डाउनलोड करना है, PGQP से पहले स्टार्ट हो रहा था, जैसे हमें पॉलिटिकल साइंस का करना है तो पीजी क्यू, ये PGQP 42 इसका लास्ट ईयर कोड था, लेकिन अभी जो है चेंज हो गया है, HUQP 18 है। तो यहाँ पे अभी लास्ट ईयर वाला आपको सर्च करना है। जैसे आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा, बस इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये जो पीडीएफ है ये आपके सामने डाउनलोड हो जाएगी। आप लोग देख सकते हो कि पेपर जो है वो डाउनलोड हो चुका है। दो आ, ये सेकंड स्लॉट का जो है वो पेपर है जिसमें नौ सितंबर 2022 को ये पेपर हुआ था और इसमें जितने भी क्वेश्चन है वो आपको सारे दिख जाएंगे। तो इसमें हिंदी वाले जो क्वेश्चन है स्टार्टिंग में वो दिए गए, जैसे कि आपको पता है कि दो पार्ट में पेपर आता है, पार्ट ए और एक पार्ट बी, ठीक है। तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर देख सकते हो स्टार्टिंग के 25 क्वेश्चन जो है आपको वो देखने को मिलने वाले हैं जो कि पार्ट ए से आते हैं। तो यहाँ पे काफ़ी बेसिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप एक बार देख लीजिएगा। ये यहाँ से आपको मिल जाएंगे, लास्ट ईयर के जो पेपर है वो यहाँ से आप लोगों को मिल जाएंगे, ठीक है। सो, अब आप लोग जो है आपका जो सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। मैंने आपको एक तरीका यहाँ पर बता दिया कि कैसे आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी पार्ट ए के लिए अगर आप लोग हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करना चाहते हो तो कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक एप्लीकेशन का लिंक दिया है जिसके थ्रू आप लोग स्टेप बाय स्टेप उस कोर्स को बाय कर सकते हो ओनली फॉर 200 में, जिसमें आपको ये सारी तैयारी की कराई जाती है।
इंग्लिश मीडियम में आई मीन जो उसमें इंग्लिश, रीजनिंग और मैथ ये तीन चीज़ें रहेगी, हिंदी उसमें नहीं है, ये मैं क्लियर कर देता हूँ। अगर आप हिंदी के स्टूडेंट हैं तो फिर आप लोगों के लिए मैथ और रीजनिंग का पार्ट यूजफुल रहने वाला है। इसीलिए हमने जो फीस है वो केवल 200 रखी है, ताकि वो स्टूडेंट भी आ, उसको ये ना लगे कि यार मेरा हिंदी नहीं है तो मेरा तो कुछ काम का ही नहीं है। तो उसके लिए मैथ और रीजनिंग यहाँ पे जो है यूजफुल रहने वाली है, और बाकी जो इंग्लिश मीडियम का है उसके लिए पूरा जो कोर्स है वो यूजफुल रहने वाला है, ठीक है। सो इस वीडियो में गाइस इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से शुक्रिया।